हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की विज्ञान की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। यदि अभी तक हाई स्कूल के प्यारे विद्यार्थियों आपने कुछ भी विज्ञान में नहीं तैयार किया है या अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है प्यारे बच्चों, ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपने कुछ नहीं पढ़ा होगा, परंतु अगर कुछ भी नहीं तैयार है आपका तो आज ये वीडियो केवल आज की वीडियो में जितनी चीजें मैं बताने वाला हूं उतनी चीजें याद करके चले जाओ प्यारे बच्चों, उतनी चीजें आप तैयार करके चले जाओ, इससे कुछ भी बाहर नहीं आने वाला है प्यारे बच्चों। बाहर 27 फरवरी को जो भी एग्जाम होने वाला सारा प्रश्न मैंने यहां पर आपको लिख दिया प्यारे बच्चों। यदि आज आप इस वीडियो को पूरा शुरू से लेके अंत तक देख के जाते हैं तो 27 फरवरी को होने वाले एग्जाम में आपको लगेगा कि आखिर सर ने तो सेम टू सेम सारा क्वेश्चन वही बता दिया जो पेपर में आने वाला है प्यारे बच्चों। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बार चैनल पे जो नए आए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। आपके स्क्रीन पे सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा प्यारे बच्चों कि प्रकाश के परावर्तन का नियम क्या है, इसे चित्र के साथ समझाना है प्यारे बच्चों। प्रकाश का परावर्तन से आप क्या समझते हैं, तो आइए हम समझते हैं प्रकाश के परावर्तन के नियम। आपके टाइम को बचाने के लिए हमने डायग्राम को पहले से बना के रखा प्यारे बच्चों। तो चलिए क्वेश्चन को हटाते हैं, अब हम बात करते हैं परावर्तन का। तो दिख रहा होगा प्यारे बच्चों हमने पहले से ही बना के रखा है। सबसे पहले आपको लिखना क्या है, सबसे पहले एग्जाम में लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या 1। ठीक, लिखने के बाद हमने पढ़ा था कि जब कोई प्रकाश जो होता है वो किसी स्मूथ सरफेस अर्थात किसी चिकने पृष्ठ पे पड़ता है तो पड़ने के पश्चात सेम उसी माध्यम में वापस लौट जाता है, तो यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है प्यारे बच्चों। परंतु यहां हमको परावर्तन का नियम समझना है, तो परावर्तन के नियम को समझने के लिए इन सभी चीजों को समझना होगा। आपतित किरण क्या होता है प्यारे बच्चों? आने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं और लौट कर जाने वाली किरण को परावर्तित किरण कहते हैं, और दोनों किरणों के बीच खींचा गया लंब अभिलंब कहलाता है। और आपतित किरण, आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो झुकाव बनता है उसे हम आपतन कोण कहते हैं, और अभिलंब और परावर्तित किरण के मध्य जो झुकाव बनता है उसे परावर्तन कोण कहते हैं। आपतन कोण का सिंबल आई होता है, परावर्तन कोण का सिंबल are होता है। प्यारे बच्चों अब हम समझते हैं कि आपका जो क्वेश्चन था परावर्तन का नियम क्या है वो ध्यान से समझो। तो अगर आप देख पा रहे होंगे प्यारे बच्चों, ये आपका एक चिकना पृष्ठ है, इसका एक भाग ऊपर है एक भाग नीचे है। तो परावर्तन का पहला नियम होता है कि ये आपतित किरण और ये परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पे खींचा गया अभिलंब आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, तीनों दर्पण के एक ही ओर होते हैं, तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं। फर्स्ट नियम आपका यही है प्यारे बच्चों। आप देखिए चित्र में देख रहे होंगे, अगर मैं कहूं कि एक पृष्ठ हाथ के उधर है, एक पृष्ठ हाथ के इधर है, तो आप देख रहे होंगे प्यारे बच्चों कि ये आपतित और अभिलंब और ये परावर्तित, ये तीनों किरणें एक ही हो रहे हैं ना, हाथ के तो एक ही हो रहा है। तो इसी को हम पहला नियम कहते हैं प्यारे बच्चों कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। और सेकंड लॉ क्या होता है प्यारे बच्चों? सेकंड लॉ ये होता है कि जो आपतन कोण होता है ये परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है। आपतन कोण बढ़ेगा तो परावर्तन कोण भी बढ़ेगा, अगर ये घट रहा है तो ये भी घटेगा, यानी आपतन कोण परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। कोण आई बराबर क्या लिख देंगे? कोण आर. ये है परावर्तन का दो नियम। प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका पहला सवाल क्या होता है, कंप्लीट होता है। अब हम बात करेंगे सेकंड प्रश्न की। सेकंड प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। सेकंड प्रश्न कह रहा है प्यारे बच्चों कि एक उत्तल लेंस के सामने उसके प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच एक वस्तु रखी हुई है, किरण आरेख खींचिए। प्यारे बच्चों एक उत्तल लेंस के सामने उसके प्रकाशिक केंद्र अर्थात P या O और मुख्य फोकस के बीच रखी वस्तु का किरण आरेख खींचना है। तो प्यारे बच्चों ये भी हमने क्लास में पढ़ा के रखा है, पूरा छह कंडीशन के साथ पढ़ा के रखा है। यदि आपने नहीं देखा तो जाके आप एक बार जरूर अटेंड कीजिएगा प्यारे बच्चों। चलिए हम इस सवाल को हल करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, एक उत्तल लेंस बनाएंगे। क्या बनाएंगे प्यारे बच्चों, एक उत्तल लेंस बनाएंगे। ध्यान से देखना है। तो यहां देखिए हम लोग एक क्या बना लेंगे, उत्तल लेंस बनाएंगे। ध्यान से देखिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या दो है। इसके लिए हमने पहले से एक उत्तल लेंस बनाया, इसका ये प्रकाशिक केंद्र P है और ये प्रथम फोकस F1 है और ये 2F1 है। प्यारे बच्चों कंडीशन क्या बोल रहा था कि जो वस्तु है वो वस्तु प्रकाशिक केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में है। तो देखिए ये वस्तु AB है, वस्तु AB है जो कि मुख्य फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में है। अब यहां से हमने फर्स्ट नियम लगाया कि यहां से मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणें जब लेंस से टकराती हैं तो वो द्वितीय फोकस F2 से होकर जाती है। तो ये देखिए द्वितीय फोकस F2 से होकर निकल गई। और उसके बाद थर्ड लॉ लगाया कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली, प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली प्रकाश किरणें जिस मार्ग से गई रहती हैं, मतलब ये अपने मार्ग से विचलित हुए बिना सीधे निकल जाती है। तो अगर देख रहे होंगे प्यारे बच्चों, ये दोनों किरणें अगर हम आगे की तरफ बढ़ाते हैं तो ये आगे नहीं मिलने वाले हैं, परंतु अगर इन दोनों किरणों को पीछे की तरफ बढ़ाएं तो ये मुख्य फोकस यानी प्रथम मुख्य फोकस के पीछे जाके मिल जाती है। इस प्रकार वस्तु ए बी का जो प्रतिबिंब है वो ए डैश बी डैश प्राप्त हो जाता है। ये रहा आपके दूसरे प्रश्न का किरण आरेख। प्यारे बच्चों इसको हम लोग लिखना चाहें तो देखिए जो ये प्रतिबिंब है ये वस्तु से बड़ा बना है, वस्तु के वस्तु का वस्तु से क्या बना है, बड़ा बना है, और साथ में प्यारे बच्चों सीधा बना है। देखिए जिस प्रकार वस्तु है उसी प्रकार प्रतिबिंब है, तो बड़ा, सीधा, आभासी और प्रथम फोकस के पीछे बनता है।
इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दो भी क्या हो जाता है, यहाँ कंप्लीट हो जाता है। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर तीन की। प्रश्न नंबर तीन आपसे क्या करा, ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर तीन क्या कर रहा है। तीसरा प्रश्न है, वायु के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष किसी द्रव का क्रांतिक कोण 45 अंश है तो उस द्रव का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। वायु के सापेक्ष के द्रव का क्रांतिक कोण 45 अंश है, मतलब क्रांतिक कोण होता है प्यारे बच्चों आईसी से हम व्यक्त करते हैं, तो ध्यान से समझना है। आइए हम इस प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं, ध्यान से देखिए। तीसरा नंबर है ना, तो क्रांतिक कोण आपको दिया गया है। सबसे पहले आपको एग्जाम में लिखना है ऐसे, क्रांति क्रांतिक कोण आई सी इक्वल टू दिया है 45 डिग्री। अपवर्तनांक ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, क्या ज्ञात करने के लिए बोल रहा है प्यारे बच्चों, अपवर्तनांक। अर्थात एन का फार्मूला हम जानते हैं, एन इक्वल टू होता है वन अपान साइन आई सी। अब आई सी की वैल्यू 45 है, तो यहाँ रख देंगे प्यारे बच्चों, तो क्या आ जाएगा वन अपान साइन पैंतालीस, ठीक। अब साइन 45 अंश की वैल्यू एक बटे अंडर रूट दो होता है, तो यहाँ रखेंगे एक साइन पैंतालीस अंश की वैल्यू एक बटे अंडर रूट दो हो जाएगा, ठीक। ये दो ऊपर पहुंच जाएगा, कितना आ जाएगा अंडर रूट दो। अपवर्तनांक जो आएगा वो n की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट दो। अगर इसकी वर्गमूल निकाल लेंगे प्यारे बच्चों तो एक दशमलव चार एक चार हो जाएगा। इस प्रकार हम इसको क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। अब हम चौथे प्रश्न की बात करेंगे प्यारे बच्चों। चौथा प्रश्न क्या है, देखिए, दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं, इसका कारण एवं निवारण चित्र सहित बन, बनाओ या चित्र सहित बताओ। प्यारे बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में रिपीट होता है, तो ध्यान से समझना, कभी कंफ्यूजन मत लाइएगा कि दूर दृष्टि दोष है तो ऐसा कभी मत लिख दीजिएगा कि दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई पड़ती। प्यारे बच्चों जो दोष होता है वो वस्तु दिखाई पड़ता है और जो दोष नहीं रहता वहां की वस्तु आपको नहीं दिखाई पड़ती। जैसे अगर दूर दृष्टि दोष है तो दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई पड़ती है, परंतु नजदीक की वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखाई पड़ती है। प्यारे बच्चों तो दूर दृष्टि दोष किसे कहते हैं, वह दोष जिसमें दूर की वस्तुएं साफ साफ दिखाई पड़ती हैं और नजदीक की वस्तुएं दिखाई नहीं पड़ती, उन्हें हम दूर दृष्टि दोष कहते हैं। इसका कारण क्या होता है और इसका निवारण क्या होता है प्यारे बच्चों, इसका जो निवारण होता है ये और कारण, आइए हम चित्र बनाते हैं तब वहां समझते हैं। प्यारे बच्चों सबसे पहले आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, इतनी चीजों को आपको समझना है कि जिस व्यक्ति को दूरदृष्टि दोष हुआ रहता है, जिस व्यक्ति को दूरदृष्टि दोष हुआ रहता है वो क्या होता है कि उसकी जो ये नेत्र गोलक होता है, ये जो रेटिना है, ये रेटिना है, तो इसमें जो प्रतिबिंब होता है, किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना से दूर बढ़ने लगता है, इसीलिए इसे हम दूरदृष्टि दोष कहते हैं। प्यारे बच्चों दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति में जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना से दूर बनता है, इसीलिए हम इसे दूरदृष्टि दोष कहते हैं। अब इसको हमको रेटिना पे बनाना है, तो ये प्रतिबिंब रेटिना पे तब बनेगा जब हम इसमें एक उत्तल लेंस का क्या कर देंगे, प्रयोग कर देंगे। तो निवारण के लिए देखिए हम लोगों ने यहाँ पर एक उत्तल लेंस का उपयोग कर दिया, जिसके कारण जो रेटिना से प्रतिबिंब दूर बन रहा था वो प्रतिबिंब रेटिना पे बनने लगता है और इस प्रकार दूरदृष्टि दोष का निवारण हो जाता है। प्यारे बच्चों डायग्राम अच्छे से देख लीजिए, ये आपको एग्जाम में बनाना है ऐसे करके। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति का जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना से दूर बन जाता है, इसीलिए दूरदृष्टि दोष कहते हैं। और इसके निवारण के लिए हम लोग उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं, जिसके कारण रेटिना जो दूर, जो प्रतिबिंब रेटिना से दूर बनता है वो प्रतिबिंब रेटिना पे बनने लगता है। अब इसी में पूछा था प्यारे बच्चों कि जो है इसका कारण क्या होता है, जो इसका कारण क्या होता है, दूरदृष्टि दोष क्यों हो जाता है। तो प्यारे बच्चों इसका कारण ये होता है जो आपका नेत्र गोलक होता है ना वो कम हो जाता है। नेत्र गोलक कम होने के कारण दूरदृष्टि दोष आपका हो जाता है प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका जो है प्रश्न नंबर ये चार कंप्लीट होता है। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर पांच की। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? प्रश्न नंबर पांच का। प्रश्न नंबर पांचवा क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं, इसके निवारण और कारण, इसके कारण एवं निवारण लिखिए। प्यारे बच्चों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन दोनों में से केवल एक ही कोई क्वेश्चन पूछता है। आइए समझते हैं निकट दृष्टि दोष क्या होता है। निकट दृष्टि दोष क्या होता है प्यारे बच्चों कि इस प्रकार के दोष में निकट की वस्तुएं, नजदीक की वस्तुएं आपको स्पष्ट दिखाई पड़ती है, नजदीक की वस्तुएं आपको स्पष्ट दिखाई पड़ती है, परंतु जो दूर की वस्तुएं होती है वो आपको स्पष्ट नहीं दिखाई पड़ती। इस प्रकार का दोष निकट दृष्टि दोष कहलाता है। एक बार मैं और क्लियर करना चाहूंगा कि निकट दृष्टि दोष क्या होता है कि इस प्रकार के दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं, नजदीक की वस्तुएं क्लियर दिखाई पड़ती हैं, साफ दिखाई पड़ती है, परंतु देखिए निकट दृष्टि दोष है, परंतु ये मत लिखना कि नजदीक की वस्तुएं दिखाई पड़ती है। प्यारे बच्चे ये मत लिख के आइएगा कि नजदीक की वस्तुएं दिखाई नहीं पड़ती, ये गलत है। इसमें ध्यान देना, जो दोष है वो वस्तु आपको साफ दिखाई पड़ेगा। निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं साफ दिखाई पड़ती हैं, परंतु दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं पड़ती। इस प्रकार के दोष को निकट दृष्टि दोष कहते हैं। आइए हम इसको डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। तो प्यारे बच्चों ये ध्यान से अगर आप देख पा रहे होंगे कि जिस व्यक्ति को निकट दृष्टि दोष हो जाता है उस व्यक्ति के रेटिना का जो प्रति, जो प्रतिबिंब रेटिना पे बनना चाहिए वो रेटिना से पहले बनने लगता है, रेटिना के नजदीक बनने लगता है, परंतु रेटिना पे प्रतिबिंब नहीं बनता। इसीलिए इस दोष को हम निकट दृष्टि दोष कहते हैं, क्योंकि इसमें जो प्रतिबिंब होता है अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के नजदीक बनता है, रेटिना के पास में बनता है, रेटिना पे नहीं बनता। इसीलिए हम इस दोष को क्या कहते हैं, निकट दृष्टि दोष।
अब ये प्रतिबिंब मुझे रेटिना में बनाना है, इसके लिए प्यारे बच्चों हम यहाँ पर एक अवतल लेंस का उपयोग कर देंगे, जिसके कारण ये प्रकाश किरणें रेटिना पे जाके मिलने लगेंगी। आइए प्यारे बच्चों इसका निवारण इस प्रकार करते हैं। देखिए इस प्रकार किया गया। यहाँ क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम जैसे ही ये अवतल लेंस का उपयोग करते हैं वैसे ही ये प्रकाश किरणें यहाँ से थोड़ा सा अपसरित हो जाती हैं और अपसरित होने के बाद जो रेटिना पे नहीं बनती रहती हैं वो प्रकाश किरणें जाके रेटिना पे बन जाती हैं और आपका जो निकट दृष्टि दोष होता है उसका निवारण हो जाता है। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों निकट दृष्टि दोष का निवारण होता है। अर्थात निकट निकट दृष्टि दोष क्या होता है, इस प्रकार के दोष में नजदीक की वस्तुएं साफ दिखाई पड़ती हैं परंतु दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं पड़ती। इस दोष का कारण क्या होता है, जो नेत्र गोलक होता है प्यारे बच्चों वो बढ़ जाता है, जिसके कारण प्रतिबिंब रेटिना से पहले बनने लगता है। इसका निवारण क्या है, इसके निवारण हेतु अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। इस प्रकार प्यारे बच्चों आप इसके एक डायग्राम को फिर से एक बार देख लीजिएगा, ठीक, आप याद रखिएगा कि डायग्राम भूलना नहीं चाहिए आपको, ठीक। चलिए अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चों छठा नंबर क्वेश्चन क्या करा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मानव नेत्र किसे कहते हैं, इसके प्रमुख भागों का वर्णन कीजिए। प्यारे बच्चों मानव नेत्र एक प्रकार का प्रकाशिक यंत्र होता है जो कि हम लोग जिसकी सहायता से इस रंग बिरंगे संसार को, इस पूरी दुनिया को देख पाते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान देना, इसका जो प्रमुख अंग, इसके प्रमुख भागों का जो वर्णन है वो हमने क्लास में पढ़ा के रखा है। प्यारे बच्चों वो आपको इसका लिंक, इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, आप वहां से जाके देख लीजिएगा, जरूर देख लीजिएगा प्यारे बच्चों, जरूर तैयार करके जाइएगा। यहाँ अगर आप इस पूरी क्लास को तैयार करके जाओगे इससे बहुविकल्पी भी आपके बन जाएंगे प्यारे बच्चों, तो ध्यान से आप जाके एक बार, मैं उम्मीद करता हूं कि आप उस वीडियो को जरूर देखेंगे, ठीक। सातवां प्रश्न क्या है प्यारे बच्चों, देखिए करा कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं, उदाहरण देकर बताओ। तो चलिए प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं उसके पास चलते हैं। प्यारे बच्चों प्रकाश का वर्ण विक्षेपण का मतलब होता है कि जब कोई प्रकाश किसी श्वेत, जब कोई प्रकाश किसी प्रिज्म पर पड़ता है तो वो सात रंगों में बट जाता है। तो प्रिज्म से प्रकाश का सात रंगों में बटना ही वर्ण विक्षेपण कहलाता है। आइए इसको हम समझने के लिए प्यारे बच्चों एक डायग्राम बना के रखे हैं। तो क्या है, ये ए बी सी एक प्रिज्म है। जब कोई श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म पे पड़ता है तो प्रिज्म में पड़ने के पश्चात यह सात रंगों में क्या हो जाता है, विभक्त हो जाता है। सबसे ऊपर लाल होता है प्यारे बच्चों और सबसे नीचे बैंगनी होता है। तो इस प्रकार एक पर्दे पे एक वर्ण क्रम प्राप्त होता है, पर्दे पर एक क्रम प्राप्त हो जाता है जिसे हम क्या कहते हैं, वर्ण विक्षेपण कहते हैं। प्यारे बच्चों एक बार फिर से क्लियर कीजिए कि जब कोई श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह सात रंगों में क्या हो जाता है, विभक्त हो जाता है। यह घटना वर्ण विक्षेपण कहलाता है। लाल रंग सबसे ऊपर होता है प्यारे बच्चों, बैंगनी रंग सबसे नीचे होता है। मतलब लाल रंग जो है कम विचल, कम विक्षेपण होता है, बैंगनी रंग का विक्षेपण सबसे ज्यादा होता है। इस प्रकार आपका सातवां प्रश्न भी क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ेंगे आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न आपसे क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। आठवां प्रश्न है, ओम का नियम क्या है, इसका सत्यापन किरण आरेख खींचकर कीजिए।
एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, मोस्ट एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। ओम का नियम क्या है प्यारे बच्चों? ओम का नियम हम लोगों ने पढ़ा था कि यदि किसी चालक की, यदि कोई चालक ले लेते हैं, उसकी भौतिक अवस्था में किसी भी प्रकार की कोई परिवर्तन नहीं करते हैं। यदि हम चालक ले लें और उस चालक की भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन न करें तो प्यारे बच्चों चालक में बहने वाली जो करंट होती है वो लगाए गए वोल्टेज के अनुक्रमानुपाती होता है, लगाए गए विभव के अनुक्रमानुपाती होता है। आइए हम समझते हैं। जैसे हमने कहा कि ये कोई क्या ले लेते हैं, चालक ले लेते हैं, और इस चालक की भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं करते, अर्थात लंबाई नहीं बढ़ाए, चौड़ाई नहीं बढ़ाए, इसके, इसकी ताप में कोई परिवर्तन न करे, तो इसमें जो बहने वाली करंट होगी, इसमें जो बहने वाली करंट आई है वो विभव के, विभव के क्या होगा, समानुपाती होगा। प्यारे बच्चों इसको हम लोग किरण आरेख द्वारा इस प्रकार समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये चीजें हमने ग्राफ में बना के रखा है प्यारे बच्चों। देखिए इसके कहने का मतलब होता है कि जब हम किसी भी चालक में वोल्टेज बढ़ाना स्टार्ट करते हैं, जब वोल्टेज बढ़ाना स्टार्ट करते हैं तो जितना वोल्टेज बढ़ाते हैं उतना करंट भी बढ़ जाती है। जैसे एक वोल्टेज बढ़ाया तो दो एम्पियर हुआ, दो वोल्टेज बढ़ा दिए तो चार एम्पियर हो गए, तीन वोल्टेज बढ़ाया तो छह एम्पियर हो गए, चार वोल्टेज बढ़ाया तो आठ एम्पियर हो गए, पांच वोल्टेज बढ़ाया तो दस एम्पियर हो गए। यानी प्यारे बच्चों कि उनके कहने, ओम के नियम के कहने का मतलब था कि हम कोई ऐसा चालक ले लें और उस चालक में अगर कोई परिवर्तन ना हो, भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन ना हो, तो उस चालक में जो बहने वाली धारा है वो वोल्टेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वोल्टेज बढ़ाते चले जाएंगे तो करंट बढ़ता चला जाएगा, और करंट आपका अगर वोल्टेज आपका घटता है तो करंट भी घटता चला जाएगा। तो उन्होंने बताया कि वोल्टेज और धारा का जो अनुपात होता है वो एक नियतांक होता है। वोल्टेज और धारा का जो एक अनुपात होता है वो नियतांक होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं, जो आर होता है प्यारे बच्चों। आप चाहे देखिए यहां पर निकालेंगे तो वही आर आएगा, वही आर यहाँ, वही आर यहाँ, वही आर यहाँ, वही यहाँ। देखिए जैसे ये देखिए पहले यह फार्मूला देख लीजिए तब आर निकालते हैं। We proportional क्या हो गया आई, we equal to क्या हो गया I R, proportional हटाते एक नियतांक लगा प्यारे बच्चों, फिर इस आई को हमने इधर कन्वर्ट किया तो V upon I equal to R आ गए। तो ये देखिए आर जो है एक नियतांक है जो कि वोल्टेज और करंट के अनुपात के बराबर है, वोल्टेज और करंट, वोल्टेज और करंट। प्यारे बच्चों अगर हम यहाँ निकालें तो वोल्टेज कितना है प्यारे बच्चों, एक है और करंट कितना है दो, तो यहाँ एक बटे दो आ जाएगा। यहाँ देखिए इस बिंदु पे निकालें तो वोल्टेज कितना है दो है और करंट कितना है चार, अगर कैंसिल आउट करेंगे तो एक बटे दो यहाँ भी आएगा। अगर यहाँ वोल्टेज देखें तो तीन है, यहाँ कितना है करंट छः है, तो इसको कैंसिल आउट करेंगे तो एक बटे दो आएगा। ऐसे देखिए सभी जगह प्रतिरोध आपका वही आ रहा है, तो इसी को ओम का नियम कहते हैं प्यारे बच्चों कि ओम का नियम है वोल्टेज और करंट का रेशियो एक नियतांक होता है, इस बात को ध्यान। इस प्रकार आपका आठवां प्रश्न कंप्लीट होता है। अब हम बात करेंगे नौवें नंबर प्रश्न की। नौवां नंबर प्रश्न क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। नौवां नंबर प्रश्न जो है कर रहा है कि श्रेणी क्रम संयोजन के सूत्र का निगमन करो। प्यारे बच्चों, ये हमेशा प्रश्न चार नंबर के क्वेश्चन पूछता है, हमेशा जब पूछा जाएगा चार नंबर, तो श्रेणी क्रम संयोजन के सूत्र का निगमन कीजिए। एकदम आसान भाषा में हम लोग इसका निगमन करने वाले प्यारे बच्चों, तो आइए समझते हैं। सबसे पहले अगर हम समझना चाहें तो श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है, ध्यान से देखिए, हमने डायग्राम पहले से बना के रखा है। श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है कि जब ये देखिए, ये प्रतिरोध R1 है, ये R2 है, ये R3, यहाँ हमने तीन प्रतिरोध लिया, तीनों को किस क्रम में जोड़ा, श्रेणी क्रम में। अब कैसे आप जान गए प्यारे बच्चों, देखिए ये R1 का द्वितीय सिरा है, ये R1 का द्वितीय है, ये R1 का प्रथम है, ठीक। ये R2 का प्रथम है और ये R2 का द्वितीय है, ये R3 का प्रथम है, ये R3 का द्वितीय है। तो प्यारे बच्चों क्या हो रहा है कि जब प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़ा हो, इस प्रकार के संयोजन में पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा, पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से, दूसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़ा होता है, तो इस प्रकार के संयोजन को श्रेणी क्रम संयोजन कहते हैं। इसकी खास बातें क्या होती प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। इसकी खास बातें ये होती है कि इस प्रकार के संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोधों के मध्य विभव अलग-अलग होता है। विभव क्या होता है प्यारे बच्चों, अलग-अलग होता है, बल्कि जो करंट होती है वो सेम होती है। करंट जो होती है प्यारे बच्चों वो सेम होती है, करंट कहीं पर नहीं बदलता, परंतु जो विभव होता है वो बदल जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसका निगमन करेंगे। तो ध्यान से देखिए, ये बैटरी के द्वारा टोटल वोल्टेज कितना V है। तो पहले यही शुरुआत करेंगे कि परिपथ में परिपथ का कुल विभव, परिपथ का जो कुल विभव है ये V1, V2 और V3 ये इसी के बराबर होगा। तो यहीं से शुरुआत कर रहे हैं, परिपथ का कुल विभव, परिपथ का कुल, तो परिपथ का कुल विभव क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, V इक्वल टू होगा V1 plus V2 plus V3, equation number first. अब ओम के नियम से प्यारे बच्चों, ओम का नियम क्या कहता है, ध्यान से देखिए। ओम के नियम से, ओम का नियम क्या कहता है, जो V होता है वो I into R के क्या होता है, इक्वल होता है। अगर ऐसे मुझे V मिल गया, वह अगर मैं वैसे ही V1 निकाल लूँ, V2 निकाल लूँ, V3 निकाल लूँ तो अच्छा रहेगा। तो हम क्या निकालेंगे, V1 किस सिरे पे विभव था, R1 सिरे पे। देखिए V1 किस सिरे पे विभव, R1 पर ना। तो अब लिखेंगे R1 सिरे पर विभव, क्या लिखेंगे, R1 सिरे पर विभव। तो R1 सिरे पे जो विभव है वो कौन है, V1। V1 बराबर क्या हो जाएगा, अब जहां I है करंट तो वही है, बल्कि रेजिस्टेंस यानी आपका प्रतिरोध बदल गया, वो हो गया R1। ठीक, इसी प्रकार अगर हम बात करें R2 सिरे पे, किस पे बात करें प्यारे बच्चों, R2 सिरे पे, तो R2 सिरे पे विभव V2 है, करंट वही है I, प्रतिरोध बदल गया R2 हो गया। इसी प्रकार अगर हम बात करें R3 सिरे पर, किस पे प्यारे बच्चों, R3 सिरे पर, तो R3 पर V3 हो जाएगा, करंट वही रहेगा, प्रतिरोध बदल जाएगा। प्यारे बच्चों अगर यही सब वैल्यू समीकरण एक में रख दें तो क्या मिलेगा, ध्यान से समीकरण एक में देखिए ये V है तो V के स्थान पे क्या रखेंगे I R, यहाँ V1 है तो V1 के स्थान पे क्या रखेंगे I R one, फिर V2 है तो V2 के स्थान पे I R to रख देंगे, V3 है तो V3 के स्थान पे I R three रख देंगे। अब इन तीनों में I क्या है, कॉमन है, तो अगर हम I common ले लें तो यहाँ R1, यहाँ R2 और यहाँ कौन बच जाएगा, R3 बच जाएगा, और ये I R आ गए, ये I से I क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो R equal to formula आ जाएगा R one plus R two plus कितना हो जाएगा आर थ्री. इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका ये जो है प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम संयोजन का फार्मूले का निगमन हो जाता है। इस प्रकार हम इसको निगमन करते हैं प्यारे बच्चों, देखिए कितना आसान है, इस प्रकार हम इसको निगमन कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर दस क्या कर रहा है प्यारे बच्चों कि समांतर क्रम संयोजन के सूत्र का निगमन कीजिए। समांतर क्रम संयोजन के सूत्र का निगमन कीजिए, ये भी आपका चाहे नौ पूछे चाहे दस पूछे, इन दोनों में से कोई एक ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछता है। चलिए आइए समझते हैं पहले समांतर क्रम संयोजन। तो प्यारे बच्चों समांतर क्रम संयोजन क्या होता है कि जब इस प्रकार के संयोजन में सभी प्रतिरोधों का जितना प्रतिरोध जुड़े होते हैं, आ, यहाँ तो तीन ही जुड़े हैं, जितने प्रतिरोध जुड़े रहेंगे सभी प्रतिरोधों का जो एक, एक सिरा होता है, ये इसका देखिए ये पहला सिरा, फिर ये भी पहला सिरा, ये भी पहला, तो इसके तीनों, तीनों प्रतिरोध का जो पहला सिरा है वो एक बिंदु से जुड़ा है और जो इसका जो दूसरा सिरा है वो एक बिंदु से जुड़ा है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार के संयोजन को समांतर क्रम संयोजन कहते हैं। तो प्यारे बच्चों जब सभी प्रतिरोधों का प्रथम सिरा एक बिंदु से और दूसरा सिरा दूसरे बिंदु से जुड़े हों तो इस प्रकार के संयोजन को समांतर क्रम संयोजन कहते हैं। ठीक प्यारे बच्चों, आइए अब हम समझते हैं, ध्यान से देखना, यहाँ इससे जो चलने वाली जो करंट होती है वो करंट क्या होती है, बढ़ जाती है। मतलब कहने का मतलब है कि इस प्रकार के संयोजन में करंट अलग-अलग होता है, यानी धारा भिन्न-भिन्न होती है और जो वोल्टेज होता है वो समान होता है। तो जो धारा भिन्न-भिन्न होती है तो ये जो आई है इन तीनों के योग के क्या होगा, बराबर होगा। यहीं से शुरुआत करते हैं। तो परिपथ में कुल, परिपथ में कुल धारा I equal to होगा I one plus I two plus I, question number first. ठीक ना। अब हम ओम के नियम से आई की वैल्यू निकालें। ओम के, ओम के नियम से I equal to हो जाएगा V बटे R, I equal to क्या हो जाएगा V बटे आर। अब ऐसे ही अगर हम आर वन सिरे में जो बहने वाली धारा है I one निकाल ले, फिर are to में आई टू निकाले, आर थ्री में I three, चलिए निकालते हैं। तो लिखेंगे पहले, अब क्या लिखेंगे आर वन, आर वन सिरे से प्रवाहित होने वाली धारा, प्रवाहित होने वाली, प्रवाहित होने वाली धारा, तो प्रवाहित होने वाली धारा जो है वो I one है, ठीक। I one equal to voltage आपका वही है वी, वोल्टेज सेम है, रेजिस्टेंस बदल जाएगा, प्रतिरोध बदल जाएगा, आर वन हो जाएगा। इसी प्रकार प्यारे बच्चों हम are to सिरे पे कर लेंगे, are to सिरे से प्रवाहित होने वाली धारा जो होगी वो आई टू हो जाएगी, वोल्टेज वही रहेगा, प्रतिरोध बदल जाएगा, are to हो जाएगा, ठीक। इसी प्रकार अगर हम बात करें आर थ्री सिरे की, किसकी बात करें, आर थ्री सिरे पर धारा जो होगी वो I three equal to हो जाएगा वी बटे आर थ्री, ठीक। ये I, I one, I two, I three, इन सब का मान समीकरण एक में रख देते हैं। तो चलिए समीकरण एक से, समीकरण एक क्या हो जाएगा, इस आई के स्थान पे हम ये रखेंगे वी बटे आर, तो वी बटे आर हो जाएगा, ठीक। I one के स्थान पे वी बटे आर वन रखेंगे, फिर आई टू के स्थान पे वी बटे are to रखेंगे, I three के स्थान पे वी बटे आर थ्री रख देंगे। देखिए सबके स्थान पे केवल रखा गया है प्यारे बच्चों। अब यहाँ से वी बटे आर है ही, अगले स्टेप में देखिए अब ऊपर वी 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 कॉमन है, तो जो ही वी कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, एक बटे आर वन बचेगा, एक बटे यहाँ are to बचेगा और यहाँ एक बटे आर थ्री बचेगा। प्यारे बच्चों वी वी से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो जो लास्ट वाला रिजल्ट आएगा, जो समांतर क्रम संयोजन का फार्मूला आएगा, यहाँ एक बटे आर बचा है तो क्या आ जाएगा, एक बटे आर इक्वल टू एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. इस प्रकार प्यारे बच्चों समांतर क्रम संयोजन का फार्मूला आता है। देखते हैं प्यारे बच्चों अगला प्रश्न ग्यारह नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक किलोवाट घंटा को जूल में बदलो, या इसको आपको ऐसे भी पूछ सकता है कि एक किलोवाट घंटे में कितने जूल होते हैं। तो आइए बदलते हैं, ग्यारह नंबर को देखते तो ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर आपका ग्यारह था, प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है कि एक किलोवाट, एक किलोवाट घंटा को जूल में बदलो, एक किलोवाट घंटा। तो प्यारे बच्चों इसे हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, एक किलोवाट लिख दिए, एक किलोवाट इंटू जो घंटा है इसको हम एक एच लिख दिए, ठीक, कोई मतलब वही हुआ, एक किलोवाट घंटा ही हुआ। अब एक किलोवाट तो बराबर होता है प्यारे बच्चों एक हजार वाट, एक किलोवाट बराबर होता है एक हजार वाट, और एक घंटा बराबर होता है, एक घंटा बराबर होता है प्यारे बच्चों कितना होता है, ध्यान से समझिएगा, ये वा एक हजार वाट पर सेकंड, एक, एक हजार वाट पर सेकंड, ठीक। अब इस घंटे को भी मुझे सेकंड बदलना पड़ेगा, तो घंटे को सेकंड बदलेंगे तो छत्तीस सौ, कितना, छत्तीस सौ सेकंड होता है। तो ये जो सेकंड है इस सेकंड से कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, ये जूल पर, ये सॉरी यहाँ जूल आना चाहिए था, तो अब क्या आ जाएगा, एक कितना बचा, एक, यहाँ एक बचा, ठीक, आगे कितना डबल तीन जीरो है और छत्तीस सौ है, ठीक ना। अब ध्यान से देखिए तो इनका गुणा कर देते एक दो तीन दो पाँच, पाँच जीरो है तो छत्तीस गुणे दस घाते पाँच आ जाएगा। अब पॉइंट यहाँ है तो एक अंक इधर ला देते हैं तो तीन दशमलव छः, यहाँ एक को पावर बढ़ जाएगा, दस घाते छः जूल हो जाएगा। तो एक किलोवाट घंटे को जूल में हम लोग कितना कहते हैं, तीन दशमलव छः गुणे दस घाते छः जूल। इस प्रकार हम कन्वर्ट करते हैं। चलिए अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर बारह की। बारह नंबर प्रश्न क्या करा प्यारे बच्चों, बायोसेवर्ट का नियम क्या है? बायोसेवर्ट का नियम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बायोसेवर्ट के नियम। आइए समझते हैं कि बायोसेवर्ट का नियम क्या है प्यारे बच्चों, अच्छे से समझिएगा थोड़ा सा। चलिए प्रश्न नंबर बारह क्या करते हैं, बायोसेवर्ट के नियम को समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक वायर ले लेते हैं प्यारे बच्चों। क्या ले लेते हैं, एक वायर ले लेते हैं। वो वायर कुछ इस नुमा हो गया, ठीक, ये वायर हो गया, ठीक, जिसके वायर की एक ये अनंत लंबाई की, ये वायर जो है प्यारे बच्चों अनंत लंबाई का है, मतलब इसकी लंबाई निश्चित नहीं है। परंतु इस वायर में एक छोटा सा भाग, एक छोटा सा भाग, छोटे से भाग की लंबाई मान लेते हैं प्यारे बच्चों डेल्टा एल। इस छोटे से भाग की लंबाई यानी तार का कोई एकांक लंबाई, तार का कोई एकांक लंबाई ले लेते हैं जिसका नाम, जिसकी लंबाई कितनी है, डेल्टा एल, यानी छोटा सा, ठीक। अब इससे आर मीटर की दूरी पर, आर मीटर की दूरी पर एक बिंदु P मान लेते हैं जिस पे हमको चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। प्यारे बच्चों अगर जैसे ही इसमें हम आई धारा प्रवाहित करेंगे तो हमने पढ़ा है कि जब किसी तार में करंट फ्लो करते हैं तो तार के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, अर्थात चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो बायोसेवर्ट का नियम तार के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करने के लिए निकाल निकाला जाता है प्यारे बच्चों। तो आइए अब हम समझते हैं कि माना कोई तार है जिसका जो अनंत लंबाई का है, जिसके एक भाग की लंबाई डेल्टा एल है, जिसमें बहने वाली धारा आई है, जिसके कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है वो किन किन बातों पे निर्भर करता है, वो सबसे पहला पॉइंट ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों। ये जो इसके साथ एंगल बनाया है वो एंगल कितना है, तो सबसे पहले इस P पर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है या चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना वो किन किन बातों पे निर्भर करेगा। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला कि जो वो B होता है, जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा B, तार में आई धारा प्रवाहित की तो B उत्पन्न हुआ, तो ये B प्रोपोर्शनल होगा I, समीकरण नंबर एक। प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा, मतलब जितनी ज्यादा करंट उत्पन्न, जितनी ज्यादा करंट फ्लो होगा उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, ठीक प्यारे बच्चों।
अब क्या है, अब यहाँ पर क्या, सेकंड बात, इस तार की जो लंबाई है, इस तार की लंबाई, ये अल्पांश भाग की लंबाई अगर बढ़ा दे, अल्पांश भाग की लंबाई बढ़ा दे तो चुंबकीय क्षेत्र भी बढ़ जाएगा, अर्थात बी प्रोपोर्शनल डेल्टा एल तार की लंबाई के अनुक्रमानुपाती है। तार की लंबाई बढ़ाते चले जाएंगे, चुंबकीय क्षेत्र बढ़ता चला जाएगा। अब उसके बाद क्या होता है, ध्यान से समझिए। और उसके बाद ये जो कोण बना है, ये जो कोण बन रहा है, इस कोण की ज्या, कोण की ज्या मतलब कोण की ज्या का मतलब साइन, साइन थीटा के भी क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। साइन थीटा के भी अनुक्रमानुपाती होता है कोण की ज्या। और प्यारे बच्चों ये जो यहां से लेके यहां तक की जो दूरी है इसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात B proportional one upon R square. समीकरण नंबर क्या हो गया, चार। क्या इतनी बातें क्लियर हुई? यानी जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इन चार बातों पर निर्भर करता है। अगर इन चारों को मिला दें, समीकरण एक दो तीन व चार को, तो क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए, समीकरण एक दो तीन व चार से क्या मिल जाएगा, जो ये बी है वो प्रोपोर्शनल हो जाएगा I delta L sine theta बटे कितना हो जाएगा, आर का स्क्वायर, ठीक, ये हो जाएगा। अब इस प्रोपोर्शनल को हटा देंगे तो एक नियतांक लगा देंगे प्यारे बच्चों, जो होता है mu naught upon four pi, ठीक, into I delta L sine theta बटे कितना, आर स्क्वायर. जहां जो म्यू नॉट होता है प्यारे बच्चों वो निर्वात की चुंबकशीलता होती है। जो म्यू नॉट है वो निर्वात की क्या है, चुंबकशीलता है। इस टोटल की वैल्यू दस घाते माइनस सात होता है, इस बात को ध्यान दीजिए। म्यू नॉट क्या है, निर्वात की चुंबकशीलता है, निर्वात की क्या है प्यारे बच्चों, चुंबकशीलता है। और जो इस टोटल की वैल्यू जो होती है वो दस घाते माइनस सात होता है। Mu naught upon four pi की जो वैल्यू होती है वो दस घाते माइनस सात होता है। इस प्रकार हम बायो-सावर्ट के नियम को बताते हैं, ठीक, ध्यान से समझ। प्यारे बच्चों अगला प्रश्न तेरह नंबर प्रश्न आपसे क्या करा है कि फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम को लिखो। चाहे फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहे या विद्युतीय विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है प्यारे बच्चों, उस बात को ध्यान से समझिएगा। तो ये दोनों प्रश्न आपके यहीं पर जवाब मिल जाएंगे। फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम या विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं, इन दोनों प्रश्नों का जवाब आप इसी प्रश्न में पा जाओगे। तो चलिए हम समझते हैं इसको क्या कहते हैं। प्यारे बच्चों यहाँ ध्यान से देखिएगा, सबसे पहली चीज यहाँ पर क्या लिखी गई, लाइन टू लाइन आप पढ़ लीजिए। क्या करा कि जब किसी कुंडली से होकर गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का मतलब होता है चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है तो कुंडली में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण एक धारा बहने लगती है और यह केवल तब तक बहता रहता है या तब तक होता है जब तक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। यही फैराडे का प्रथम नियम है और इसी घटना को विद्युत <coughs> सॉरी गाइस, इसी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी कहते हैं। अब लाइन टू लाइन आपने पढ़ लिया है तो वो क्या कर रहा था कि जब ऐसी कोई हम कुंडली लेते हैं, प्यारे बच्चों आप देखिए इन चित्र को देखिए, हमने ये एक कुंडली लिया है, ठीक, ये कुंडली लिया है और ये धारा मापी लगाया है। अब इस कुंडली में से होकर गुजरने वाली चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का मतलब होता है ये यन, ये जो एक चुंबक है, अगर इस चुंबक को हम गतिशील कराएं, मतलब इस बार चुंबक को हम कुंडली के पास ले जा रहे हैं, तो कुंडली के पास लेके जा रहे हैं प्यारे बच्चों, तो इनसे निकलने वाली जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं वो क्या होंगी, परिवर्तन होगी। लगातार इनके चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में क्या होगा, परिवर्तन होगा। जैसे ही इस चुंबक को हम इस कुंडली के पास ऐसे लगातार लेके जाएंगे तो इस कुंडली से होकर गुजरने वाली ये चुंबकीय फ्लक्स, ये चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में क्या होगा, परिवर्तन होगा। तो जैसे ही परिवर्तन होगा तो इस कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसके कारण एक धारा उत्पन्न हो जाती है और यह धारा तब तक वो बहती रहती है जब तक हम इसमें क्या करते रहते हैं, परिवर्तन करते रहते हैं। परिवर्तन करना बंद कर दे तो धारा भी बंद हो जाएगा। यही सेम प्रोसेस यहाँ पर भी होता है प्यारे बच्चों कि यदि हम इस चुंबक को कुंडली से दूर लेके जाते हैं तो भी जब हम कुंडली से दूर लेके जाते हैं ना, तो केवल धारा की दिशा क्या हो जाती है, बदल जाती है। धारा उत्पन्न होती है परंतु धारा की दिशा बदल जाएगी। ये होता है फैराडे का प्रथम नियम प्यारे बच्चों। अब फैराडे का द्वितीय नियम क्या है? द्वितीय नियम ये है कि फैराडे ने अपने द्वितीय नियम में ये बताया कि ये जो धारा उत्पन्न हो रही है, ये जो प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, ये प्रेरित धारा इसके परिवर्तन के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात जितनी तेजी से चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा उतना ज्यादा करंट उत्पन्न होगा। तो यही कह रहा सेकंड लॉ कि बंद कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल, बंद कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन के दर के अनुक्रमानुपाती होता है। E proportional minus del phi upon delta T, delta phi चुंबकीय फ्लक्स है, डेल्टा टी समय है प्यारे बच्चों। और ये माइनस यहाँ क्या बता रहा है, माइनस ये बता रहा है कि ये चुंबकीय फ्लक्स जो परिवर्तन का होता है, ये, ये जो है चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन जो होता है प्यारे बच्चों, ऋणात्मक दिशा यहाँ विरोध को व्यक्त कर रहा है कि जो जिसके जो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, तो ये विद्युत वाहक बल का क्या करता है, विरोध करता है। विद्युत वाहक बल इसका क्या करेगा, विरोध करेगा प्यारे बच्चों, ऋणात्मक वही यहाँ व्यक्त करता है। इस प्रकार हम फैराडे के प्रथम और द्वितीय नियम। प्यारे बच्चों चौदह नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ और बाएं हाथ के नियम को लिखिए। फ्लेमिंग के दाएं हाथ और बाएं हाथ के नियम को लिखिए प्यारे बच्चों। और ध्यान से देखिएगा, इन दोनों में से एक जरूर पूछेगा, चाहे दाएं हाथ का नियम पूछे चाहे बाएं हाथ का नियम। एक बात बता देते हैं प्यारे बच्चों, जो दाएं हाथ का नियम होता है उससे हम लोग जो है चुंबकीय बल की दिशा, बाएं हाथ का जो नियम होता है उसे हम चुंबकीय बल की दिशा को व्यक्त निकालते हैं, और जो दाएं हाथ का नियम होता है प्यारे बच्चों वो हम विद्युत, वो हम जो है धारा की दिशा को ज्ञात। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। तो ध्यान से देखिएगा, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम कहता है प्यारे बच्चों कि प्यारे बच्चों फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या कहता है कि यदि हम दाएं हाथ की तीनों उंगलियों को इस प्रकार व्यवस्थित करें कि वो तीनों एक दूसरे के क्या हो, लंबवत हो, इस प्रकार प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको कैमरा में कैसे दिख रहा है प्यारे बच्चों, आप ध्यान से देखिएगा। यानी फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियमानुसार इन तीनों उंगलियों को परस्पर हम क्या करें, इस प्रकार व्यवस्थित करें कि ये तीनों एक दूसरे के क्या हो, लंबवत हो। जब ये तीनों एक दूसरे के लंबवत हो और ये जो तर्जनी उंगली है, ये तर्जनी उंगली जो है प्यारे बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो, अर्थात तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करे और अंगूठा, ये जो अंगूठा है प्यारे बच्चों, ये चालक की गति की दिशा में हो, चालक के गति की दिशा में हो, तो ये मध्यमा जो है प्रेरित धारा की दिशा को व्यक्त करता है। यही है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। प्यारे बच्चों एक बार फिर से समझ लीजिए, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से हम धारा की दिशा को व्यक्त करते हैं और फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से हम धारा की दिशा को ज्ञात ज्ञात करते हैं और फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से चुंबकीय बल की दिशा को व्यक्त करते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान से ये बात भूलना नहीं है। अब एक बार फिर से फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या कहता है कि इन तीनों उंगलियों को, दाएं हाथ की तीनों उंगलियों को इस प्रकार व्यवस्थित करें कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो और तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो और अंगूठा चालक की गति की दिशा में हो, तो ये मध्यमा धारा की दिशा को व्यक्त करता है। इस प्रकार प्यारे बच्चों फ्लेमिंग के दाएं हाथ को हम लिख सकते हैं। अब बायां हाथ का नियम क्या कहता है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या कहता है प्यारे बच्चों, कि यदि हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार इन तीनों उंगलियों को, इन तीनों उंगलियों को इस प्रकार व्यवस्थित करें कि ये तीनों एक दूसरे के लंबवत हो, ये तीनों एक दूसरे के क्या हो प्यारे बच्चों, लंबवत हो, तो क्या होता है, लंबवत हो। यदि तर्जनी उंगली, ये वाली उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो और ये ये धारा की दिशा में हो, मध्यमा धारा की दिशा में, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, तो अंगूठा चालक पे लगने वाले चुंबकीय बल की दिशा को व्यक्त करता है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है, चुंबकीय बल की दिशा को ज्ञात करते हैं। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से चुंबकीय बल की दिशा को ज्ञात करते हैं। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है प्यारे बच्चों, कि यदि तीनों उंगलियां एक दूसरे के लंबवत हो, तीनों उंगलियां एक दूसरे के लंबवत हो प्यारे बच्चों, और ये जो तर्जनी है ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो, मध्यमा धारा की दिशा में हो, तो अंगूठा चालक पे लगने वाले चुंबकीय बल की दिशा को व्यक्त करता है। उम्मीद है प्यारे बच्चों आप बाएं और दाएं हाथ दोनों समझ गए हैं। अब हम बात करेंगे तो प्यारे बच्चों पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए, विद्युत मोटर का नामांकित चित्र बनाओ और क्रिया विधि स्पष्ट करो। प्यारे बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इस पे और इस पे, इन दोनों पे आप स्टार देना चाहो तो कितने स्टार दे दोगे आप काउंटिंग नहीं कर सकते।
दोनों क्वेश्चन को आप जरूर एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन चार बार पढ़ के जाओ दोस्तों, क्योंकि ये सात नंबर अकेले देके जाएंगे दोनों प्रश्न। कोई न कोई एक प्रश्न आपसे पूछना ही पूछना है। तो ये दोनों प्रश्नों को प्यारे बच्चों आप पहले स्टार्ट करने से पहले मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप पूरे डीपली अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो ये जो दोनों क्लासें हैं वो आपको चैनल पे मिल जाएंगी, आप वहां से जाके देख लीजिएगा। यहाँ तो केवल प्यारे बच्चों आपको यहाँ सॉल्व कराया जा रहा है, तो चलिए प्रयास करेंगे कि यहाँ भी आपको समझ में आ जाए। तो पहले बात करते हैं विद्युत मोटर की। किसकी बात करते हैं प्यारे बच्चों? विद्युत मोटर की। तो प्यारे बच्चों हमने पहले आपको बता दिया कि विद्युत मोटर को आपको डायग्राम बनाने आना चाहिए। पहले विद्युत मोटर क्या होता है? विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण होता है, एक ऐसा यंत्र होता है जिसकी सहायता से यांत्रिक ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट किया जाता है प्यारे बच्चों? विद्युत मोटर जो होता है ना, जिसकी सहायता से हम विद्युत ऊर्जा को, किसको भैया, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलते हैं। विद्युत ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करते हैं? यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट। विद्युत मोटर क्या है प्यारे बच्चों? विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं। अब इसमें क्या होता है, इनमें दो ठो क्षेत्र चुंबक होता है, इनमें दो क्षेत्र चुंबक होता है, एक आर्मेचर होती है, एक क्या होता है प्यारे बच्चों, आर्मेचर होता है, और दो ठो सर्पी वलय होता है। देखिए ये ये गोले गोले जो है, ये और ये, ये दो सर्पी वलय है, और यक्स और वाई दो ठो क्या है, ब्रुश है। यक्स और वाई दो ब्रुश है, और ये दोनों क्या है प्यारे बच्चों, सर्पी वलय है। अब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों कि जैसे ही इसकी क्रियाविधि हम कैसे लिखेंगे, जब हम किसी बैटरी के द्वारा, क्या होता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा कि जब हम किसी बैटरी के द्वारा किसी इसमें क्या करते हैं, करंट प्रवाहित करते हैं। जब किसी बैटरी द्वारा आर्मेचर में क्या किया जाता है, करंट प्रवाहित किया जाता है, तो इससे इससे होकर गुजरने वाली ये जो चुंबकीय फ्लक्स है प्यारे बच्चों, ये जो चुंबकीय फ्लक्स है इसकी संख्या में क्या होने लगता है, लगातार परिवर्तन होने लगता है। मतलब ये कुंडली जो है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा कि क्या होता है कि जब हम किसी कुंडली में धारा प्रवाहित करते हैं, जब किसी कुंडली को दो चुंबक के मध्य रखकर धारा प्रवाहित करते हैं, तो धारा परिवर्तन के कारण, धारा परिवर्तन के कारण इसमें क्या होने लगता है, परिवर्तन होने लगता है, इसकी संख्या में परिवर्तन होने लगता है, जिसके कारण ये कुंडली है क्या करने लगती है, इस अक्ष के परितः, अपने अक्ष के परितः क्या करने लगती है, घूर्णन करने लगती है प्यारे बच्चों। और ये घूर्णन करने लगती है जो जिसके कारण विद्युत ऊर्जा किसमें बदल जाती है, यांत्रिक ऊर्जा में बदल जाता है। एक बार मैं पुनः आपको बता रहा हूं प्यारे बच्चों कि जब हम किसी कुंडली को, जब हम किसी आर्मेचर को दो चुंबक के बीच में रखकर उसमें करंट फ्लो करते हैं, तो करंट फ्लो करते हैं तो करंट लगातार परिवर्तन होता है, तो करंट के लगातार परिवर्तन होने के कारण इसके चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है, परिवर्तन होता है, जिसके कारण ये कुंडली अपने अक्ष के परितः घूर्णन करने लगती है और विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में बदल जाता है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आप प्रश्न नंबर पंद्रह को कंप्लीट कर सकते हो। परंतु मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इसका जो फुल वीडियो है, फुल क्लास जो है, आप चैनल पे जाके एक बार जरूर देख लीजिएगा। वहां आपको रचना, क्रियाविधि सारी चीजें लिख के बताई गई, तो आप वहां से देख सकते हैं। पर बच्चों अच्छे से तैयार।
अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर 16 की और इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन की। विद्युत जनित्र का आरेख खींचकर क्रियाविधि और सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 16। यहाँ देखिए प्यारे बच्चों, विद्युत जनित्र। सबसे पहले क्वेश्चन होता है विद्युत जनित्र क्या होता है। तो विद्युत जनित्र एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से यांत्रिक ऊर्जा को, किसको प्यारे बच्चों, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं। और इसका सिद्धांत जो पूछा है वो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। किस सिद्धांत पे कार्य करता है प्यारे बच्चों? विद्युत चुंबकीय किस सिद्धांत पे कार्य करता है प्यारे बच्चों? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे यह कार्य करता है। तो विद्युत जनित एक ऐसा यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है और यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। अब इसमें भी संरचना सेम टू सेम विद्युत मोटर के ही जैसा होता है। इसमें भी दो ठो क्षेत्र चुंबक होता है, एक आर्मेचर लगी होती है, दो ठो ब्रुश होते हैं, एक दो ठो सर्पी वलय होते हैं, एक धारा मापी लगा रहता है धारा मापने के लिए। प्यारे बच्चों, इसमें प्रोसेस कैसे होता है ध्यान समझिए। क्या होता है कि ये जो आर्मेचर होता है ना, इस आर्मेचर को दो चुंबक के मध्य में रखकर तेजी से घुमाते हैं, इस प्रकार रोटेट कराते हैं। प्यारे बच्चों, एक बार मैं फिर से बता रहा हूं कि जब हम किसी आर्मेचर को दो चुंबक के मध्य रखकर तेजी से घुमाते हैं तो जो जब चुंबक को तेजी से घुमाएंगे तो तेजी से जब घुमाएंगे प्यारे बच्चों, तो इससे इससे जो चुंबकीय फ्लक्स गुजर रहा है, इससे जो चुंबकीय बल रेखाएं निकल रही हैं, इनकी संख्या में क्या होगा, परिवर्तन होगा। तो परिवर्तन होने के कारण एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा और जिसके कारण एक धारा उत्पन्न होगी, और जिसके कारण एक धारा उत्पन्न होगी और जो धारा उत्पन्न होगी उसे ये धारा मापी माप लेगा। इस प्रकार प्यारे बच्चों विद्युत यांत्रिक ऊर्जा किसमें बदल जाती है, विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है। I hope कि प्यारे बच्चों आपको ये जो 16 नंबर प्रश्न है वो भी आप जाके वीडियो में देख सकते हैं प्यारे बच्चों, वहां पर और अच्छे तरीके से समझाया गया, अच्छे तरीके से बताया गया है। आप वहां से जाके ये 15 और 16 दोनों नंबर प्रश्न कंप्लीट जरूर कीजिएगा वहां से प्यारे बच्चों। I hope कि आज की मैंने जितने क्वेश्चन लिस्ट में रखा था 16 क्वेश्चन, वो सभी 16 क्वेश्चन आपके एग्जाम में एकदम बूस्टर डोज की तरह काम करने वाला है प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको सारे प्रश्न यहीं से मिल जाएगा। तो अभी तक अगर आपने वीडियो को शेयर नहीं किया होगा तो फटाफट फटाफट सभी दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दो यार और दोस्तों, क्योंकि काफी मेहनत किया जाता है, आप ही लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं प्यारे बच्चों। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए तो अच्छे से वीडियो लेकर। तब तक के लिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।